भारतीय टीम के शानदार प्लेयर rohit sharma के तो सभी फैन हैं। उनकी पारी देखने के लिए लोग पागल हुए रहते हैं। उनके शॉट्स इतने परफेक्ट और उम्दा होते हैं कि लोग कायल हो जाते हैं। इसी बीच हम आपको rohit sharma के ऐसे व्यक्तित्व से वाकिफ कराने जा रहे हैं जिसे सुनकर आपको भी आश्चर्य होगा। दरअसल जब भारत ने ऑस्ट्रेलिया को हरा दिया और rohit Sharma man of the match चुने गए तो rohit sharma से एक सवाल पूछा गया था कि आपके मन में सौ रन बनाना था। टीवी rohit sharma ने बहुत ही साधारण तरीके से जवाब दिया था कि सब जानते हैं कि मेरे लिए माइलस्टोन मायने नहीं रखता। मैं सौ या पचास रन के लिए मैच नहीं खेलता, मैं टीम को जीतने के लिए मैच खेलता हूं और मुझे बहुत खुशी है कि हमारी टीम जीत चुकी है। मुझे शक या अर्धशतक से कोई फर्क नहीं पड़ता, मेरा फोकस बस हमारी टीम को मैच जिताना होता है। इस बयान के बाद लोगों ने कहा कि अगर सेल्फलेस की परिभाषा किसी को जानी है तो वह उसका एकमात्र उदाहरण rohit sharma है। rohit sharma की सेल्फनेस ने पूरी दुनिया को अपना दीवाना बना रखा है। हर कोई rohit sharma के इस गुण की तारीफ करता रहता है। इसी बीच rohit sharma को लेकर Navjot Sidhu का बयान भी सामने आया है। उन्होंने कहा कि मैं rohit sharma जैसे सेल्फलेस खिलाड़ी नहीं देखा जो सिर्फ टीम के लिए खेलता है। उन्होंने आगे कहा कि rohit sharma ने अच्छी शुरुआत की थी, लेकिन उनके शॉट बहुत अधिक देर तक नहीं टिक पाए। एक ही ओवर में बड़े छक्के लगाने के क्रम में उन्होंने अपना नियंत्रण खो दिया और कैच आउट हो गए, लेकिन फिर भी उनकी शुरुआत काफी अच्छी थी। उन्होंने आगे कहा कि शानदार प्रदर्शन के साथ उन्होंने शुरुआत की थी। ऐसा लगा था मानो वह बड़ी पारी खेलने वाले हैं, लेकिन ऐसा हो ना सका।